कि फाइनली आप पहुंच गए हो उसकी वज़ा के हैं आपको यह ऑनलाइन वीडियो बनाने की क्योंकि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है हम लोगों के साथ शेयर करेंगे तो सबसे पहले आप अपने नाम बताओ वैसे आपने नाम शो हो रहा है हर्श है हर्श कहां से हो मैं हर्श में विजराच से हूँ मैं साना डिस्रिक्स अच्छा कब आये थे थोड़ा अपने बारे में बताओ क्या क्या स्ट्रगल आ रहा है कितनी देर हुई है सारा कुछ एक्स्ट्रेंग करो हां हां पा फर्स्ट ओफ और तो मैंने फाइल लगाई थी सो यह सब चल आथा अच्छा में नाइन फेप को लगाई थी एट अपरल को मेरा बीजा था नाइन ने के अंदर वीजा आ गया तूड़ेट वीजा आगया और फिर मैंने तूरंट फ्लाइट के टिकेट कर दी तो मैं उन्नीश अपरिल से एमधा बाच से आया और फिर 20 अपरिल में एडिलेट में लेन्ट घू ओ फिर मैंने मेरे कुछ कौंटेक्स से तो मेरा रिलेएटिव के स्फ्रेंड मेरे को ले आई वो लोग बहुत अच्छे है तो फिर कली उन्होंने मेरा को बोला कि में उनके साथ रह सकता हूँ थी ड वाग spot कर रहे है beton पलू गुम्हाट में वह अश्यार क वो भी इसी वीक आया था तो पहले वो मेल्बन लेंड हुआ फिर इधर आया सो उसको रूमेट्स की कुछ प्रॉब्लम हुई थी सो अब हम यहां के मेंटालिटी हमारी सेट करनी होगी कि भई हमें अगर हमें लाइफ में यहां आगे आगे बढ़ना है तो उसकी यह प्रॉब्लम सी कि उसके रूम में उसको खाने की पीना का पूछ नहीं रहे तो वो खुद बना सकता था पर फिर वो सिड्नी चला गया अपने रिलेटिव के मां उसने ट्रांसफर ले लिया इसका वो बैड एक्सपरियेंस रहा है उसको समझा कि अम भी सपोट करेंगे बट ऐसा होता है और फिर यहां के लोग बाड़े अच्छे हैं यहां के लोग बहुत पोलाइट है मैं कभी भी कुछ भी पूछता हूं मेरे कुछ प्रॉच्छन होते हैं तो मेरे को बहुत अच तो मैंने वैसे ग्रूप जोइन कर रखे थे तो दूसरे यह तीसरे दीन ही एक रिक्वेस्ट आई थी जॉब की सो मैंने लिखा कि I am interested उसमें थोड़ा बहुत experience उनने मांगा था बट मैंने लिखा I am interested फिर मैंने genuinely उनको बोल दिया पीम में कि मेरे पास experience नहीं है I'm a fresh comer सोनन उनने बोला कि हम आपको trailing लेंगे and then you will get your pay so ऐसे मेरे को फिर मंडे को interview था उनको उन्होंने देखा मेरा performance उनको उके लगा फिर कल भी मेंने training वही और आज मेरा exam हो अभी मेरे family को यह बात नहीं मालूम है कि मैं ऐसे job तूड़ा है वह उनके लिए surprise है मतलब कोई बात नहीं आप यूटूब बड़ी बात है अभी देखो यूटूब के उपर हमारे कितने followers हैं subscribers हैं क्योंकि ultimately हमारा इस channel का जो main motive है वो है लोगों की help करना जतनी हो सके information spread करना हर एका अपना-पना experience होता है मैंने जो experiences हैं उससे share की है मैंने तीन-चार साल हो गए हैं वीडियो बनाते हुए हर एक चीज के बारे में लोगों को बता दिया जो मेरे पास experience हुआ है तो ये एक तरह का एक नया series कहलो जो नए upcomers आ रहे हैं like you आपका अलग experience है आप यहां पर आए अब मैं सुबह comment पढ़ रहा था कि Australia मत जाओ Australia में काम नहीं है full time काम नहीं है और मैं को एक नम से दिमाग में यह बात आई मैं का यह बात मैं शेयर करूंगा कि जो लोग यह सोचते हैं कि हर्ष ने तो तीसरे दिन ही काम अपना ढूंड लिया है क्योंकि देखो आपका जो विजन था वो पहले से ही था कि मैं Facebook के उपर जोइन किया हुआ जैसे मैंने प पहले से ही अपने आपको बना के ऐसे उस साब से कि मैं पहला स्टेप में ने जाना तो है लिए आज यह कल तो बुझे विज़ा तो मिल नहीं है बट बहुत जल्दी आपका वीज़ा है दो महीने में प्रॉक्सिमली पूरे दो महीने लगें आपको कईयों का दो महीने में तो आपका भी जिल्दी आ सकता है तो आपका चैलेंज क्या रहा है यहाँ पे आके मतलब कोई ऐसी बात जो पताना चाहते हो लोगों को मतलब हमें इक एक एड्जेस्ट होने में थोड़ी बात प्रोगों प्रोड़क दोंगा हमें सेखना आपढ़ारा में घंच करना बड़ता है जैसे नुजव हमे क्यल आंँ जायेग के काम dü士ं धा तो मेरे नहीं जाने कैसे जाते तो मेरे रूमेटस अचहे थे तो उन्हों मेरे को अपना मेट्रो काड़ दिया तो वहां पर मुझे थोड़ा सा मतलब खराब एक्स्पियोंस तो नहीं कहूंगा मैं पॉजिटिव रहता हूं तो मैं जासे में इंटर हूआ मेरे को नहीं पदा था कि कहां ट्याप करने वहां लिखा नहीं था अलगी टैप का था सो फिर ड्राइवर अच्छे थे वो थोड़े से हुगए थे फिर वह बाहर आया उन्होंने मेरे को ट्याप करके दिया बट अशारे ऐसे नहीं होते बट पकुछ है किसे हो तो वो लोग बहुत अच्छे थे वो लोग मेरे से एक स्ट्रेशन पहला है तो मेरे को बाता के उतरे कि तुमको नेक्स स्ट्रेशन पहले है और यहां पर टेक्नोजी एडवांस है लाइक गूगल पर हमको दिखा थे कि कितने बज़े बस आएगी हमारी बस कहा पहुंची है अच्छाइइए फ्लिंडर्स है गफ्ली न Sugar स्टूर्ड रोड पर हां न हम आपफ़ी लोग वहां पर अद मिशल ले रहे है तो आपको कोई परशानी दोने बस बदलने में या कुछ में कोई परिशान नहीं होती क्योंकि यहां पर टेकनलोजी इतनी एडवांस है और हम लोग ना इजी ली ग्रास्प कर सकते हैं उसने कुछ है नहीं बस बदलने में अगर आपकी बस में सो जाती है तो पीछे के बीचे बस आती ही रहती है दो मेट बाद, दस मेट बाद, पंदरा मेट बाद हाँ, अगर एड़ी लेड में हो और रात के ताइम को आपको बस पकड़नी है तो उसमें थोड़ा सा कॉंसेस रहना पड़ता है क्योंकि रात में दस बजे के बाद बसे स्कम होती है इन लोगों का इतना अच्छा है कि जैसे कि हम हैंड सो नहीं करते बस खड़ी दखने के लिए फिर भी रात को किसी को भी देखते हैं तो बस आके खड़ी कर देते हैं कि अगर उसको बैठना है तो यह इतनी पॉजिटिव चीज मैंने देखी है खड़ी कर देता पूछ देता कि अगर आपको आना है नहीं फिर ही वो ले जाते है ऐसे नहीं कि बस जाने दी यह अची बात है बना लिया मैट्रो का नहीं मैट्रो कार बनाने के लिए कल मैं अपना वो करने गया था सारे एंडर्यमेंट बगरा कल इनिवर्सिटी में आपको पता है कि वर्किंग राइड्स आपको पूरे है फुल वर्किंग राइड्स है तो दबा के चाम करो जून तक सरकार ने दे दिया है मौका कि आप जून तक पूरे दबा के काम कर सकते हो देखो ऐसे मौके जो है ना बहुत गम आते हैं और पैसे आपको बनेंगे ज़्यदा उस ताम के उपर बार में फिर आपको 20 आवर्स पर वीच के साथ से करना पड़ेगा ठीक है ना नहीं हाँ 20 आवर्स के लगा अभी एक और स्टूडेंट जो है उसके साथ भी मेरी आज मीटिंग है और यहां पर एक्सपिरिंस बहुत अच्छा राए क्योंकि लोग ज्यादा हेल्फूल है लाइक मैं कल बस में बैटा था तो बस तोड़ी सी फूल थी सीटी में तो मैंने उंकल थे उनको सीट दी मैंने अपनी कि आप बैठ जाईए सटो कि आप फिर उन्होंने बाते सुरू की फिर एक-दू लोगोंने और जो इन किया सो मजा आता है कि लोग गुलने मिलने भी अच्छा है याहां अक्यला फिल नहीं होता यहां पर अगर ऑप व захigg राणले मैं अक्यला सका है गर की जदा याद आएगी बट मेरा ग्रूप मेरा ग्रूप अच्छा था परसनली इसलिए मेरे को याद नहीं आई और यहां कि आपको अगर ऐसा कुछ होता है तो हमें सोचलाइज होने का ट्राइक करना चाहिए पहले तो हमारे जो इंडियन से उसे सोचलाइज होंगे तो फिर हमको थोड़ा हमारा वो जो एटमोस्वियर इंडिया वाला थोड़ा मिलेगा और फिर हम बाकी से भी इंट्रेक कर सकते आपने अपने फ्रेंड की बात की कि उसके रूमेर्स उसके पूछ रहे नहीं थे इस अस्ट्रेलिया में यहां किसी भी कंट्री में जाओगे आप यहां पर फ्रेंड्स बना सकते हो लेकिन वो सदा के लिए नहीं होते हैं रूमेर्स कई बार अच्छे मिल जाएंगे कई बार नहीं कई बार खराब करने वाले भी होंगे वह आपके हाथ में है कि आपने उसको कैसे टैकल करना है जैसे आपका दोस्त जो है आपने को मान लो उसको जो वही जगह पर मिलगी उसके रेलिटिफ का गर वो तीन गंटे दूरी के उपर आ या उसने लेनी है तो उसको वहां पर जाना पड़ेगा तो क्या वो सिचुवेशन वहां वही प्रॉब्लम तो हमें जितने भी जो यहां पर आ रहे हैं मैंटरी स्ट्रॉ को बनके आना है और यहां पर खाने पीनी की जो चीज़ें आप बता रहे हो कई बंदों को नहीं आता जो बॉइस आते हैं उनको खाना मनाना नहीं आता है तो कहूंगा फर्स्ट और खाना मनाना सीख के आओ कि आपका जो रूमेटा है वो मालो आपने तीन चार जब मैं यहां पर आया था मुझे भी खाना बनाना नहीं आता था आप सारे चीज़ें आती हैं सीखनी पड़ती है घर में हमने आज जो कभी खाना नहीं बनाया था मैंने लेकिन सरकम्स्टांसी चेंज होते अपने आप को बदलना पड़ेगा ही पड़ेगा यहां पर राइट मैं जब आया था तब मेरे रूममेट्स तीन चार थे मैं उनके ओपर डेपैंट रहता था क्योंकि मुझे कुछ खाना बनाना नहीं आता था ना आता था कुछ भी नहीं ठीक है तो जब वो आएंगे तब मैं यहां पर आपकी है लोग आपके रूमेट्स आपकी हल्प करेंगे लेकिन साने बीजी होते हैं तो पर जाने आ रहे हैं अपना सीख के आओ ठीक है दूसरी बात यहां पर इंद्नियां स्टोर में जाकर आप प्रचेस कर सकते हो चीज़ें जैसे बनी-बनाई रोटी मिल जा और कितने दिन तक और मैं आपको यह कहूंगा जितने भी स्टूड़न लोग आ रहे हैं आते ही लग्जरी आइटम मत प्रचेस करो यह अपने दिमाग में डाल अगर आपकी पॉकेट लॉग करती है तो करो मैं तो करता हूं मत करो क्यूंकि जब आप जाओगे न आपको लैप आप यह कभी देखा कि फोन के पैसे तो आपने देने मालो आपकी जौब लगी नहीं और उपर से इस्टॉल्मेंट पड़ती गई तो पैसे तो आपको यह देने हैं तो इसके लावा कुछ और शेयर करना जाते हो हर्श मुझे बताईगे बस मैं वही कह रहा था कि financially हमको manage करना पड़ता है जैसे कि मैंने यहां के एक भी डॉलर एक्ट्रा वेश नहीं किया मैंने सिर्फ सिम कार्ड लिया है और सिर्फ रेंट उसके अलावा कुछ भी कोई भी एक्ट्रा चीज मैंने और मेरे रूमेट्स तो अच्छे कि अभी मेर भी कुछ नहीं पड़ते हैं जैसे कि मेरा फ्रेंट का इक्साइच रहए हुआ सो मेरे को इतना खर्चाा नहीं हुआ क्योंकि दोस्त थे ने मैया को संफाल लिया ने ऑड फोन की ज़रुब्स अब पर्चेश नहीं किया जैसे मेरे पास फोन के होंगे मैं अपना आरेंट न कर दो और स्टी से वाぁ पड़ेगा टाइम वेस्ट हुआ ती के लेकिन आपके पास गाड़ी उतीच वो जो डिस्टन्स आप सेवन किन Cheese र्मिने क Choose एक प्पेस मेंच्छता लगना था लेकिन आपको मौडबर भर ही जाना थए वह यहां से 9 किमी दूर है तो मैं एक घंटे प्लस में पहुंचा बस में बस में बीच में कोई भी बस पकड़ लो 35 से 40 टॉप आते ही है कि थोड़े मिंटर के डिस्टेंस पर स्टॉप है वह अच्छी भी बात है कि किसी को कहीं जाना हो तो दूर उसको पैदल ना जाना पड़े तो मेरे को सिर्फ 9 किमी में ना दो दिन से में ट्रावल कर रहा हूं सबसे पहले अगर आपने कोई ची लेनी है तो वह कार लो अगर कार नहीं है तो समझो आपकी लाते ही नहीं है जाएं सकते कहीं पर ठीक है न तो और मैं तो कहता हूं लैप्टॉप पर हमको खर्चा अभी आते ही नहीं करना चाहिए क्योंकि यहां पर पब्लिक लाइबरेर अगर आपको पर अच्छे से अच्छे को यूज कर सकते हो प्लस आपकी उनिवर्सिटी में भी लाइबरेरी होगी तो बिगिनिंग में आपके कार आया ऐसा कुछ है जो अच्छी इन्वेस्मेंट सुथती है उस पर इन्वेस्स करेंगे और फिर बाद में लेप्टॉप य अगर आप रात के टाइम पर और एसा कोई दिक्कत नहीं सेफ और आप सबब में रहते हो और अगर आपको परसेठी तक बस मिल जाएगी साइद 12 बजे तक बस मिलती है या फिर 1150 तक उसके बाद मैंने बसस देखी नहीं थी होगी साय तो ट्रांस्पोर्ती इसन डिक्ता पूरी राज चलती है बस इस ठीक है पूरा मतलब हर एक वन आवर के बाद आपको सिटी में बस मिल जाएगी ठीक है और बाकी जो टेज है वो मेरे साफ से साड़े ग्यारा और बारा बजे राद तक चलती है फिर बाद में सुबह शुरू हो जाती है फिर सुबह पांच तीक ह सब्सक्राइब कर सकते हैं कि आपको वेहिकल आपके पास होना चाहिए तो हम लोग ट्रावल कर पाएंगे और जौब वगरा करते हैं तो मैनेज कर पाएंगे यह फिर हम यह भी कर सकते हैं कि अभी मैंना स्कूटर पर बैठाओं लाइक मेरे दोसने रेंट पर ली हुई है यह अरांड वन ट्वेंटी डॉलर की है सुजुकी की अड्रेस तो उसको डिलेवरियों में भी फाइदा अच्छा होता है कि अगर आप ऐसे डिलेवरियों करो दो जब अभी तो ठंड यहां पर तो अभी कोई दिक्कत ने पर जब भी गर्मी होती है या फिर जब भी बारिस होगी तो इसमें साथ उतने इसी जब आप जाओगे सपर्दियां में यहां पर जबर्दस परती है नहीं कोई बात नहीं आपको वन भी हुआ है अभी हां एक्जेक्ट्ली वन विक मैं 20 को लेंड हुआ अच्छे बाते बताई हैं और आपको वीडियो के मेरी जरीए कुछ ना कुछ तो बेनेफिट हुआ ही है एक हफता आपका experience हमने लोगों के सामने शेयर कर दिया बाकी फिर कुछ नया आएगा आपके मन की अंदर हम दुबारा आपके साथ मीटिंग करेंगे और आपको मिलेंगे भी जब हमारे पास time होगा अगर एक flight की बात किना चाहँ आपके थी कि जैसे कि कोई फर्स टाइम फ्लाइ कर रहा है फर्स टाइम फ्लाइ कर रहा है तो उसको ना दीच बीच में जो stay वो थोडे लंबे लेने चीए तो आर्स के कम के नहीं तो आर्स के थोड़े से ज्यादा क्योंकि मेरी फर्स फ्लाइट थी सो मैं तो दिल्ली के एरपूट का कोई आइडिया नहीं था तो मेरे को लगा कि इतना चोटा होगा सो मैं विस्तारा की ओफिस ढूंड रहा हूँ मैं लबबग आदा गिलमेटर चला हूँगा इधर से इधर इधर सुदर लाच में विस्तारा की ओफिस थी और फिर मेरे आगे कपल था उसकी भी सेम सिंगापूर की फ्लाइट थी तो वह भागा सो मैंने उनको बोला कि क्या मेरी फ्लाइट मीस हो जाएगी थो बोलकी अगर भागो के तो मीशन अगोगी तो मैं डर गया था क्योंकि आगे इमिक्रेशन थी सिक्यूरीटी भी चेकप था आप के था भाईट भी करनी थी तो फिर अ प facts tar जी मेरे को पाता नहीं की मेरी इंम मैंने हडबाड में आगे लाइन में घुश के आया सो मैंने पूछा कि शो मी और पीयर कार मैंने बोला कि मेरे पास पीयर नहीं है स्टुडेंट विजा पर हूँ फिर जब उन्होंने मेरा पासपोर्ट देखा तो उनको पता चला कि मैं नर्वस था मेरी फर्स फ्लाइट थी सो उनको पूछा कि मेरा इमिग्रेशन का होगा तो विजा उनके हैंड मे था उन्होंने वीजा चेक कर लिया और मेरे को फर्दर कुछ पूछा नहीं है आगे फिर थोड़ी बद चेकिंग यहाल थी फिर खुछा नहीं है वा क्यकि हम जैसे ही जाएश पर लेंड हूए तो मेरे इमिगरेशन जा उन्होंने मेरे को बोला कि मेरे को टर्मिनल वन पर जाना है और मेरा लगेज वह से कल्यक जयक करना है एक्चुली मेरा लगेज मेरे को अडिलेट से कलेक करना था अगे लिए भोला था हां सो मैं वेट कर रहा था मेरा only 1 आर & 40 minute का था आपछू में लेवर सो मैं वेट कर रहा था मैंने 20-25 में वेट किया मेरा बैग नीया था मेरे को लागा मेरे को डिसीजन लेना चाहिए यहाँ पर या तो मेरी फ्लाइट मीसोंगा मेरा लुगेज मीस उगा मैं भागा वह जो इननुना टर्मिनल पर मेरे को गलत बदा दा ये मेरे को घना था थर्ड टर्र it तो फिर में बतलब मुवी जैसे सीन हो गया था मेरे दौर दोर दोरते शारे डॉक्यमेंट्स के गया थे डॉक्यमेंट्स इखटा कर रहा था फिर किसी ने बूला कि लेफ साइड जाना है टर्मिनल 3 था पर वो अराइवल वा रहा था मेरे को जाना था डीपार्चर पर तो य सब ओके हो गया था और मैं सिंगापूर एलाइस प्रिफर करूंगा क्योंकि उनकी सर्विस अच्छी है और वो कुशन अगरा देते हैं और मैं बोलूंगा कि यो फर्स्टाइम ट्रावल कर रहा है वो नेक का कुशन लेकर है वैसे तुम लोग 50-70,000 रुपे स्पैंड कर र इसा इसा सर ही रहा था सब आसे वह रहा है तो फ्लाइट का लेवर बीच में लेवर थोड़ा ज्यादा हो दो गहंटे से ज्यादा पूलूंगा मैं आपको भागंभाग नहीं हो जब फ्रस्टाइम हो गैशारे आपके लिए नहे होँगे तो क्या करना है तो आपको अगर दिफ़ेर फ्रेश होना या फीर कुछ खाना नहीं खा सकते हो और s flying खोलोंगा कम खाना है přेज़े हैं सब् cuts थे कम खाना म्याला कम खाया था बट तब ही ठीक नहीं लगरा था जूशी सहाते हैं उष्त और एंघ्य लह सक्ते हो या फिर आइस क्रीम अगरा वहां पर बोट लगे होते हैं अब आपको कि टिकट के उपर टर्मिनल वन लिखा है तो आपको टर्मिनल वन में हमेशा मिलेगी वह चेंज भी हो सकती है तो मैं आपको जितने भी वीवर्स देख रहे हैं जो फर्स टाइम आ रहे हैं अपने दिमाग में बाद डालो कि जब भी आपने किसी एरपोर्ट पर जाना है तो वहां पर बॉर्ड लगा होता है जिसके अंदर सारे फ्लाइड जाती होती है वो आप वहां पर जाकर चेक कर सक है यह आपको बेनेफिट देगा आपको कहीं डरने की जुरूत ही नहीं है इसमें तो वह वाज सही है कि मिलना है जो आपका टिकेट जब बुक करवाते हो वह जो टिकेट बुक करते हैं उनको पता होता कि इस बंदेने यहां पर डेस्नेशन पर जाना है अगर तो देखो अ आप मेलबन टू एडिलेड आते हो उस केस में आपको लगेज लेना पड़ सकता है अपना तांकि आपको वो दमेस्टिक वाइड मिलती है आपकी सिंगाफ़र से एडिलेड है वो इंटरनेशनल फ्लाइड है तो आपको उस ताम के ओपर लगेज नहीं लेना था और जब आ इमिग्रेशन वालों से मतलब मैंने मेडिसिंग घरवालों ने फोर्स फूली दी थी कि अगर तुमको कहीं कुछ प्रॉबलम हो तो मैंने मेडिसिंग वाले पर क्लिक टिक किया था उन्होंने पूछा मेरेको कि is it medicine मैंने बूला yes कि are you sure आपकुछ शिपा नहीं हो मैंने को अपना पास्पोर्ट फ़स्ट आम अगर किसी का रहा है और इंक किसी की स्प्रेड तो मैं बुलूंगा साथ दूसरा मंगवालो उप अगर आपको ट्रावल ज्यादा करना है तो आपका श्केन होगा उसना वब बनाःती मैंने अपना पास्पोर्ट रीनीव करवाया था तो पास्पोर्ट के अंदर ना दो नंबर होते हैं मैंने इसके उपर वीडियो बनाइए एक तो राइट साइड के उपर होता है और वही नंबर लेफ्ट साइड के नीचे भी होता है अबने लिए अचानक लिए पास्पोर्ट जू मेरे पास्पोर्ट गया की इस सर यह देखिए कि ऐसा ऐसा है उसने मुझे जहां पर पासपोर्ट बनते हैं जलंदर से में बिलॉंग करता हो पंजाम से वहां पर चला गया और वहां पर देखा इतने सारे प्रॉब्लम कैसे आ गई उपर नंबर कुछ हो रहा है नीचे कुछ हो रहा है क्योंकि आपका तो जो आप पासपोर्ट आए अब मेरे को एक और मैसेज आया कमेंट किया है कि मेरा वीजे के ऊपर नाम आया है संजीव से लेकिन मेरा पासपोर्ट के ऊपर जो नाम है से एन कुछ ऐसे मिस में आज़ा है तो भी प्रॉब्लम आएगी तो यह बाते आप वर्बली कर सकते ह नहीं करना है एक वर्ड का भी आपने प्रॉब्लम आएगी संजीव सकती है वीजे में प्रॉब्लम को पहले सेमार करके देखना है क्योंकि अब नया बच्चा आता है उसके मारे में रहें वाहर जाना है बस और वो ही बस बाहर लेकर जैसे सो presenting करते यॢ़न कि एक और बात है मेरे को अब Administration that की आघ sic सड़न मेरे को दो करा का लाइसन्स एड़ा था की जा टीरते पास दो अंकर ये पड़ा मैरे खाल टीर द और अब कि प्लस टू के बाद आ रहे हैं लेकिन उठारा साथ से उपर नहीं है तो लाइसंस नहीं बना रहे तो उनको तो यहीं पर आके बनाना पड़ेगा पोजी यह करो कि अपना लाइसेंस जो है इंडिया का का लाइविंग लाइसेंस वो बना के लेकर आओ यहां पर आकर करा सकते हो आप भी अपना जैसे मैं आपको बता रहा हूं आप भी जल्दी से जल्दी इसको कनवर्ट करना शुरू करिए सर्विस ऐसे यहां पर है वहां पर आपको पेपर देखे एक बार ड्राइविंग लाइसे आपके हाथ में आ गया ना समझ लो कि आपको बहुत बड़ा आइडाइंटिडी कार्ड अस्ट्रेलिया का यहां पर हुआ है कल मेरे को छोटी सी दिक्कत हुई कि मैंने कॉमन वेल्स पर मैंने सीम कार लेने से पहले मैंने अकाउंट खुलवानेगा तो मेरा सिम कार से पहले अकाउंट तो ओपन कर दिया मेरे मेल आइडी के बेजिस पर फिर मेरे को नंबर डलवाना था तो मैं फ्लेंडर्स यारा था मेरे बस्टॉप पे पास ही उसका ब्रांद था तो मैं वहां चला गया नंबर एड करवाने तो उन्होंने इंडियन ड्राइविंग लाइसंस से वह अप्रूवल करने से मना कर दिया और मैं पास्पोर्ट हर देगा लेके निकलता नहीं हूँ तो आपने बोला है कि एक आईडी काड आता है यहां का जैसे एडल डिया यूट हाँ प्रूफ ऑफ एज काड वह बनवा लेना चाहिए तो वह सायद हर जगा चलेगा तो मैं वहीं बनवाने की सोच रहा है शाहिए लगते हैं 25 डॉलर समतिन लगते हैं लेकि प्रूफ का प्र प्रूफ ऑफ एज काड बनाने के लिए भी कुछ डॉकुमेंट्स चाहिए जब मैं गया था बनाने के लिए उसने मुझे कहा था कि पहले आप अपना ATM काड लेके आओ क्योंकि उसके भी नंबर होते हैं और एक बात आपकी सही है कि उतरते ही हमको पहले TFN अप्लाइ कर दे गा उसके बाद वो आपको सेलेडी देंगे सो यह के बाद रहती है अकाउंट नंबर प्रूफ ऑफ एज काड ड्राइविंग लाइसाइंस यह चार पान डॉकुमेंट समझ लो कि अगर आप रात को आये हो ना प्रोसेस सुबह करतो चुरू जितनी जल्दी हो सगे क्योंकि अब इमिग्रेंट्स और आ रहे हैं तो ताइम बहुत लग रहा है प्रोसेसिंग ताइम में तो जितनी जल्दी करोगे उतनी जल्दी आएगा तो अपने अपना शेयर किया और इसी तरह होफ़ुली हम मिलेंगे और अपना रेयल एक्सपिरियंस कुछ आपको अच्छा लगे यह कुछ आपको शेयर करना जाते हो मुझे मैसेज करना ठीक है और एक बार फिर आपके साथ वीडियो बनाके लोगों के साथ शेयर करेंगे का कि उनको पता लग सके कुछ भी experience होता है देखो हफ़ते दस दिन में आपको इतना experience दुबारा हो जागा अपने काफी सारा experience बता दी गया ठीक है अभी hopefully एक महीने के बाद हम दुबारा मिलेंगे अगर हम वहिकल लेते हैं यहां के लोगों को पता नियोगा वहिकल लेते हैं तो हमें पहले ना किसी के साथ बैठके यहां के रूल्स मालूम करने चाहिए क्योंकि सीजा 600 डॉलर का fine आता है वो जो कोई भी international student होगा वो मेरे एक roommate को आया हुआ है सो बहुत प्रब्लम होती क्योंकि कोई भी international student 600 डॉलर बड़ी amount होती है और तुमारे points भी कठेंगे वाइसंस में से तो वो पे थे साय तो उनके कुछ points कठें और 600 डॉलर से कम का fine नहीं आता है तो मैं न सीख गाड़ी मेरे को आती है फिर में उनके पास बैट बैट के जब भी वो चलाते हैं तो वहां के rules से मैं used to होता हूँ क्योंकि यहां पर यहां का rules थोड़े बहुत ज्यादा अलग है इंडिया से easy है बट थोड़े से अलग है हम वहां पर फोलो नहीं करते हैं वहां पर जब हमने left turn देना है तो कोई भी lane में से उठाकर हम इटर से भाग जाते हैं यहां पर ऐसा नहीं है आपको पहले दूसरी lane में आना पड़ेगा एक रूल जो है वो अलग है यहां पर वैसे मैं इतना expert नहीं हूँ जो पर driving आती है जब आप roundabout आते हो तो आपने राइट पर देखना बस राइट से जो आ रही है आपने lane चेंज करने एंडिकेटर से करो आपने जहां पर यूटा नहीं लिखा हुआ वो तो पता ही है sign यहां पर है यही तो rules है और क्या तो आधर डाल लो क्योंकि यहां पर 600 डॉलर्स आपक कि पे हो सकती है जब आपके सारे पॉइंट कटके न तो आपका driving license भी खतम हो जाएगा फिर दुबारा process शुरू करना पड़ेगा और आप गाड़ी नहीं चला सकते हो और गाड़ी नहीं चला सकते हो काम पर कैसे जाओगे प्राब्लम बहुत सारी बाते हैं पता लगी थैंकी सो मच और मिलते हैं अगली वीजो में hopefully जितना हो सके और वैसे भी हम मिलेंगे जो बंदे आ रहे हैं वैसे बहुत साब बंदे मिल रहे हैं कई बाहर मैं बाहर जाता हूं तो वह पचाल लेते हैं और अच्छा लगता है से मिलके बाकि अगर आपके मंद के अंदर कोई कोईशन है जो बाकि वीवर्ज है इस यूटुब के उपर डालूँगा तो नीचे कमेंट करो जो हर्च ने अपना एक्स्पीरियंस शियर किया है अगर कमेंट आकते हैं हर्च को दुबारा बलाएंगे और उससे पूछेंगे क इसका अंसर कर आए आप देख लेना और को को उसे कमेंट आये हैं तौकि लोगों की है कि आपके जो शुप्सक्राइबर से वो टेलिग्राम पर उनको आंसर करता रहता हूं मेरे वीज़े आफ कोई भी पससल है तो मैं उनको आंसर करता रहता है परशनल भी मैसेज करते है मतलब कुछ-कुछ होंगे जो पे अच्छी नहीं देते होंगे बड कुछ ही लोग है बाकी सारे है वो सपोर्टीव है यहां पर किसी को कुछ-कुछ लोगों को फीज की भी दिक्कत होती है तो यहां के कुछ इंडियन्स उनको सपोर्ट करता हैं फीज पे कनने में यह बी है और वहां पर इंडिया पर लोग पन्योल मन हाथ्याई जॉल पर लॉड इंडिया होते हैं कि जोप नहीं मिल है बहुत सार रे मैं तो पुरूँआ की जौब बहुत इरिस्पेक्टिव जौब है यहां पर इसी ली मिल जाती है मैं देखो इंडिया में अगर हम कोई होटल पर क्लीनिंग करता है उसको हम छोटा मांते है यह हमारी सोच है काम कोई बड़ा छोटा नहीं होता है लेकिन अब सुसाइटी में रहते हैं तो मतलब जैसे चल रहा है वैसे यहां पर पेरेड भी आपको उतना ही मिलना जो बाक्की बंदा कमा रहा है जो आपको सरकार के मिलना है मिनमम पेरेड वो तो मिलना ही है चाहे क्लीनिंग करो चाहे वो करो जो मर्ची करो यहां पर क्लीनिंग जो करता है वो भी बं कर लो शुरूर काम चाहिए जैसे कि मेरी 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 जौब है पीजा मेकर की उससे पहले मैंने घर पर भी कभी पीजा नहीं बना है वो लोग एक उनके हस्बें इंडियन है वाइब जो ऑस्टेलियन है वह लोग बहुत अच्छे आप जीतने भी ओनेस्ट रहोगे और पॉलाइट रहोगे उतना ज्यादा अच्छा रहे गया क्योंकि यहां पर हम जैसे बस में भी एंटर होते हैं और फिर एक्जिट होते हैं तो उनको थेंक्यू बूलते हैं यहां थेंक्यू और स्वारी थेंक्यू और स्वारी हमें दो चीजे तो सिखनी पड़ेगी हर बात पर क्योंकि कहीं भी आपने कुछ कलती कि छोटी सी भी मिश्टेक है तो अपोलोजी हमें करनी चाहिए और यहां पर लोग बहुत गई और उनको ट्रीट कर रही है अब इंडिया में भी बहुत सारी चीज़े पॉस्टिव है ठीक है न ऐसा नहीं है यह सार देश वैसा भी सीदिसी बात है आपको सीखना पड़ेगा तो छोट क्याने मिदेगी यह चोड़ दो कि मुझे यह काम नहीं करना वह काम नहीं करन है कहते हैं बैगर्स हैव नौ ऑप्शन एक कहावद है ठीक है कि आपको जो मिले देलो जब कैपड़ हो जाओ तो वह चेंज कर दो यहां पर कौंसा के जॉब कम है ठीक है न यह असा है तो लोग एनिमेस हर्ष काफी लंबी बात होगी एप्रॉक्सिमेले थर्टी फाइव फॉर्टी मिनट्स बहुत अच्छा लगा और हम दुबारा मिलेंगे होपफुली एंड बेस्ट अफ लग